कुढ़नी उपचुनाव से पहले BJP का एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब तेजी से Viral हो रहा है। जरा इस Video को आप देखिए, गले में BJP का पट्टा और हाथ में अंग्रेजी शराब की बोतल। लोग जो है एक दूसरे की ग्लास में शराब जो है वो डाल रहे हैं। यह Video सोशल मीडिया पर Viral है। बिहार में शराबबंदी है और इस नीतीश कुमार की शराबबंदी पर लगातार भारतीय जनता पार्टी के नेता जो है वो हमलावर भी रहते हैं, चाहे वो सहयोगी हो या आज विपक्ष में, इस शराबबंदी नीति पर सवाल भी उठाते हैं। यहां तक कि अब BJP के नेता यह भी कह रहे हैं कि शराबबंदी से बिहार को बड़ा नुकसान हो रहा है। ऐसे में नीतीश कुमार जो जिद पाल बैठे हैं, इस जिद को तोड़ देनी चाहिए, यानी कि बिहार में शराबबंदी को खत्म कर देनी चाहिए। कुढ़नी उपचुनाव हो रहे हैं और जनता दल यू के नेता इस Video को लगातार शेयर कर रहे हैं और बता रहे हैं कि देख लीजिए BJP का चरित्र क्या है। और यही कारण है कि BJP के जो बड़े नेता हैं वो नहीं चाहते हैं कि राज्य में शराबबंदी जो है वो लागू हो। शराबबंदी के कारण इनको नुकसान यही होता है कि ये कार्यकर्ताओं में, अपने नेताओं में शराब की पार्टी नहीं कर सकते हैं, ये चुनाव के वक्त शराब नहीं बांट सकते हैं, शराब पे Vote नहीं ले सकते हैं। और यही कारण से BJP के तमाम जो बड़े नेता हैं वो यह मांग कर रहे हैं कि बिहार में शराबबंदी को खत्म कर देनी चाहिए। दरअसल ये Video सोशल मीडिया पर Viral है और ये Video बताया जा रहा है तेलंगाना का। तेलंगाना में BJP के कार्यक्रम में शराब जो है वो धड़ल्ले से बांटी जा रही है, जिसका Video सोशल मीडिया पर Viral हो रहा है। देखिए, बिहार में शराबबंदी लंबे वक्त से है, सहयोगी हो या सत्ता, लगातार सवाल भी उठाते रहे हैं। इन दिनों भारतीय जनता पार्टी के नेता यहां तक यह तर्क दे रहे हैं कि नीतीश कुमार शराबबंदी का जिद पाल बैठे हैं और इस जिद के कारण बिहार के लोगों को बड़ा नुकसान झेलना पड़ रहा है। बड़ी रकम में जो टैक्स आया करती थी वो अब नहीं आ रहा है। तो ऐसे में बिहार को हर साल करोड़ों रुपए के नुकसान हो रहा है। ये नुकसान नीतीश कुमार का नहीं बल्कि बिहार के लोगों को हो रहा है। और ऐसे में अगर ये पैसा आता तो बिहार का विकास में मदद बनता, लेकिन नीतीश कुमार के जिद के कारण शराबबंदी है। शराबबंदी की सच्चाई क्या है सभी लोग जानते हैं, लेकिन जरा इस Video को देखिए। जनता दल यू अब BJP से पूछ रही है कि क्या यही है आपका चाल और चरित्र? आप शराब की पार्टी करते हैं, आप कार्यकर्ताओं में शराब वितरण करते हैं, आप वोटरों के पास शराब लेकर जाते हैं ताकि वो आपको Vote दे। देखिए, बिहार में शराबबंदी और शराबबंदी का फायदा भी नीतीश कुमार को दिखता है। महिलाओं का जो समर्थन मिलता है वो काबिल तारीफ है। हर वो महिला जो कल तक शराब के कारण उनके घर में लड़ाई झगड़ा होता था, अब वो नहीं होता है। और इन तमाम चीज़ों को लेकर नीतीश कुमार वाकई में जिद पाल बैठे हैं कि किसी भी हाल में शराबबंदी जो है वो खत्म नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बिहार के लोगों के हित में है। महिलाओं का भरपूर समर्थन मिला है इस शराबबंदी में। और ये वीडियो सोशल मीडिया पर Viral है, जिसके बाद तमाम जो BJP के विरोधी हैं वो BJP से सवाल पूछ रहे हैं कि ऐसे ही आप लोग चुनाव लड़ते हैं, शराब बांट कर आप लोग चुनाव लड़ते हैं, कार्यकर्ताओं में शराब बांटी जाती है, जिसका Video भी Viral हो रहा है। गले में BJP का पट्टा लगाए व्यक्ति जो है वो शराब बांट रहे हैं और आसपास में भी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता नेता आपको नजर आ रहे होंगे। यह Video तेलंगाना का बताया जा रहा है।